Good morning students, Singhal Academy by Usha Singhal में आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कामता नाथ द्वारा लिखित lakh ki chudiyan. आप जानते हैं कि विवाहित स्त्री के जीवन में चूड़ियों का कितना अधिक महत्व है। वे कांच की चूड़ियाँ भी पहनती हैं, लेकिन पहले लाख की चूड़ियों का प्रचलन था। लाख एक ऐसा पदार्थ होता है जिससे बच्चों बहुत ही सुंदर चीज़ें बनाई जा सकती हैं, डेकोरेशन की चीज़ें बनाई जा सकती हैं, स्टैचूज़ बनाए जा सकते हैं और विभिन्न प्रकार की सजावट का सामान भी बनाया जा सकता है। तो लाख से चूड़ियाँ कैसे बनाई जाती हैं, कौन बनाता था और इससे इस पाठ में लाख की चूड़ियों का क्या महत्व है, इस बारे में हम मिलकर चर्चा करेंगे। लेखक यहाँ पर बता रहा है, सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती, रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह लें। बच्चों, आप जानते हो कि बच्चों को रंग बिरंगी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। तो जब बदलू अपनी मम्मी के साथ अपनी मम्मी के गांव जाता था तो वहाँ पर एक व्यक्ति था जिसका नाम था बदलू। और बदलू के घर जाना उसे इतना अधिक अच्छा लगता था क्योंकि जब भी वह जाता था, जैसे बच्चे को बहलाने के लिए कोई भी चीज़ दे देते हैं, इसी प्रकार से वह बदलू भी लेखक को रंग बिरंगी गोलियां दिया करता था, जो गोलियां बहुत ही अच्छी लगती थी और लेखक का मन बार-बार उसके घर जाने का करता था। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहा करता था। जैसा कि गांव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर था, बना था। मकान के सामने बड़ा सा सहन था जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती जिसमें वह लाख पिघलाया करता। सामने एक लकड़ी का चौखट पड़ी रहती।
तो इसमें लेखक ने बताया है कि जब हम गांव में जाते हैं, जब हम नानी के घर जाते हैं, तो वहाँ पर अड़ोस पड़ोस वाले जो होते हैं वो सारे मामा ही लगते हैं, है ना। तो लेखक को भी बदलू को क्या कायदे में मामा कहना चाहिए था, लेकिन जैसा कि हम देखते हैं अपने आसपास में, बच्चा अपने से बड़ों को वही कहकर पुकारता है जो हम घर में कहते हैं। कई बार हमने देखा है कि अगर हम किसी को भैया कहते हैं तो वो हालांकि उसके चाचा लगते हैं तो वो भैया ही कहते हैं, किसी को हम चाचा कहते हैं तो वो चाचा कहते हैं बच्चे। तो उसी प्रकार से जो वो लेखक था जो अपनी नानी के घर जाया करता था, तो वह बदलू को, क्योंकि सारे बच्चे काका कहते थे, तो वह भी उन्हें काका कहकर पुकारता था। अब बदलू क्या करता था? बदलू जहाँ पर बैठता था वहाँ का वर्णन करते हुए लेखक बताता है कि मकान था और जो कि कुछ ऊंचे पर बना हुआ था। मकान के सामने बड़ा सा सहन मतलब बड़ा सा आंगन था, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा हुआ था। यानी पहले ज़माने में बड़े बड़े घर होते थे और बड़े बड़े घर में बड़ा सा आंगन होता था, तो अधिकांशतः लोग छाया के लिए वृक्ष लगाया करते थे। तो वहाँ पर बदलू के घर में भी एक नीम का वृक्ष लगा हुआ था और उसी के नीचे बैठ करके बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती, यानी जिसमें लाख पिघलाने का काम होता है वो एक भट्टी थी जो कि उसके पास में ही जलती रहती थी, जिसमें वह लाख पिघलाता था। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती, जिसमें लाख के मुलायम होने पर उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता। पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलन नुमा मुंगेरियां रखी रहती, जो आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती। lakh की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियां बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। अब क्या करता था बदलू? बदलू जो लाख को पिघला करके उनको पतले पतला कर लेता था और पतला करने के बाद जो मुंगेरियां थी, यानी जो उसकी गोल बेलन नुमा मुंगेरियां थी, उन पर उनको चढ़ा देता था ताकि वो अपना आकार ले लें और उन एक उन पर उन चूड़ियों का आकार देकर उन्हें चिकना करता था और पूरे हाथ की चूड़ियां बनाने के बाद उन पर वह रंग करता था। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठकर किया करता था। मचिया होता है चारपाई, चारपाई को कहते हैं मचिया, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता।
गांव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता, पर मुझे लला कह कहा करता था, वह मुझे लला कहा करता और मेरे पहुंचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। मेरे घंटों बैठे बैठे उससे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन ना होकर किसी नववधू की कलाई हो। अब देखिए यहाँ पर उसने किस प्रकार से इसकी तुलना की है। जो बेलन की तुलना की है एक नववधू की कलाई से की है, है ना। तो यानी जब वह चूड़ियाँ बनाता था तो जब हम अपनी कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं, कोई भी चीज़ बनाते हैं, तो जब वो पूरा होता हो जाता है तो हम उसे देखने के लिए बड़े व्याकुल से होते हैं और हम देखते हैं कि उस पर कैसा गेटअप आया है। उसी प्रकार से बदलू भी जब सारी चूड़ियाँ बन जाती थी तो उनको उन मुंगेरियों पर चढ़ाकर, जो बेलननुमा मुंगेरियाँ थीं उन पर चढ़ा करके और सारी चूड़ियाँ को इकट्ठी करके ऐसे देखता था जैसे कि नववधू ने अपनी कलाई में वो चूड़ियाँ पहनी हुई हों। बदलू मनिहार था, चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था। पैतृक मतलब उसके पेरेंट्स भी यही काम करते थे। पैतृक मतलब जो पिता से चलकर आ, आ रहा है कार्य, है ना, ऐसा कार्य जो उनके पिता और बाबा सब करते थे। और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई चूड़ियाँ ही की खपत भी बहुत थी। उस गांव में तो सभी स्त्रियां उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती ही थीं। आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियाँ ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसों में ना बेचता था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते थे। बदलू स्वभाव से बहुत ही सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। आखिर सुहाग के जोड़े का मतलब ही और होता है। मुझे याद है मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते सो अलग। अब देखिए इसमें बताया गया है कि जो बदलू था चूड़ियाँ जो बनाता था, बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था और पूरे गांव में उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनी जाती थी। लेकिन इसमें एक महत्वपूर्ण बात बताई गई है कि बदलू अपनी चूड़ियों को बेचता नहीं था। बदलू अपनी चूड़ियों को वस्तु विनिमय का एक तरीका था, जो कि एक पहले पद्धति चलती थी, यानी एक वस्तु के बदले में किसी दूसरी वस्तु को बदल लेना। तो वस्तु विनिमय का तरीका ही अपनाता था और लोग उसे अपना, यानी कोई गेहूं दे जाता था, कोई चावल दे जाता था, कोई गुड़ दे जाता था, इस तरह की कोई भी चीज़ उसे दे जाता था और वह उसे चूड़ियाँ दे दिया करता था। कभी भी बदलू ने जिद नहीं की, लेकिन जब शादी होती थी तो शादी पर वह जिद जरूर पकड़ लेता था और उन चूड़ियों का अधिक दाम बताता था। और लोगों को, क्योंकि भाई उस समय ज़रूरी होती हैं चूड़ियाँ लेनी, तो लोगों को चूड़ियाँ लेनी भी पड़ती थी और उसको वो उसकी बात ख़राब भी नहीं होने देते थे, यानी उसको मना कर रखते थे कि उन्हें लगता था कि अगर ये रूठ गया तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, है ना। तो उसे मनाने के लिए क्योंकि बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, तो वह जितने मोल माँगता था, जितने भी पैसे माँगता था, जितना भी चीज़ें माँगता था, वे लोग सब उसे खुशी खुशी दे देते थे। अब शादी के समय में लोग उसे क्या क्या देते थे? जो उनकी मिसिस थी तो उनको कपड़े मिलते थे, बहुत सारा अनाज भी मिलता था और उसको सर पे बांधने के लिए पगड़ी मिलती थी और रुपए भी अलग से मिलते थे। संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुढ़ उठता और कभी-कभी तो दो चार बातें भी सुना देता। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता, कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूं ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियां पहनते हैं, तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लला, वहाँ तो सभी कुछ होता है, वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती भी हैं और फिर उनकी कलाइयाँ नाजुक होती हैं ना, lakh ki chudiyan पहने तो मोच ना आ जाए। तो देखिएगा, जब बदलू से लेखक बता रहा है यहाँ पर कि जो चिढ़ थी बदलू को वो कांच की चूड़ियों से थी। अगर बदलू देखता था कि किसी ने कांच की चूड़ियाँ पहन रखी थी तो वह बहुत ही डिस्टर्ब हो जाता था, बहुत ही कुड़ जाता था उससे और उसे दो चार खरी खोटी भी सुना देता था। लेकिन जो लेखक था, लेखक से बदलू हमेशा बहुत देर तक बातें करता था। कभी उसके बारे में बात करता था, कभी उसके घर के बारे में बात करता था, कभी उसकी पढ़ाई के बारे में बात करता था। तो लेखक उसे बताता है कि शहर में तो सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं और यहाँ सब lakh ki chudiyan पहनते हैं। तो उस समय बदलू कहता कि बेटा शहर की बात तो अलग होती है। अब वहाँ पर वह प्रचलन बता रहा है कि औरतें जो होती हैं, मतलब गांव और शहर की औरतों में जो अंतर होता है, गांव में और पर्दा होता था पहले, अब तो बहुत कम हो गया है, लेकिन पहले समय में गांव में पर्दा होता था, लेकिन शहरों में ऐसी कोई बात नहीं थी। शहर, शहर में लेडीज़ और जेंट्स दोनों हाथ में हाथ डाल करके घूम सकते थे, कोई उन पर बंदिश नहीं थी। तो ये बात बदलू अब बच्चे को बता रहा है, लेखक को बता रहा है और बता रहा है कि शहर की जो औरतें होती हैं उनकी कलाइयाँ नाजुक होती हैं, lakh ki chudiyan अगर पहनेंगी तो उनके हाथ में मोच भी आ सकती है क्योंकि लाख थोड़ा भारी होता है। धन्यवाद। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद बच्चों। अगला पार्ट हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे।